Nagpur में सनातन धर्म द्वारा इस वर्ष रावण दहन का आयोजन कस्तूरचंद पार्क में रद्द करते हुए कड़बी चौक के सनातन धर्म युवा सभा के प्रांगण में कुछ सदस्यों की उपस्थिति में किया जाएगा। ये जानकारी सनातन युवा सभा के सदस्यों ने VKB News को दी। कस्तूरचंद पार्क में जो रावण दहन हुआ करता था सनातन धर्म युवा सभा के द्वारे, लेकिन कोविड जो है, कोविड के चलते ये जो परंपरा है ये कहीं ना कहीं रोकी गई थी, क्योंकि कस्तूरचंद पार्क में लोगों की भीड़ देखते हुए ये निर्णय नहीं लिया गया कि कस्तूरचंद पार्क में रावण दहन होगा। लेकिन परंपरा को चलाते हुए, परंपरा को पूर्ण करते हुए ये जो रावण दहन की प्रक्रिया है ये सनातन धर्म युवा सभा के प्रांगण में पूरी की जा रही है। तो इस वक्त हमारे साथ मौजूद है सनातन युवा सनातन धर्म युवा सभा के संरक्षक मिस्टर योगराज रावेलचंद सहानी जी।
रावेलचंद
तो हम उन्हीं से जानते हैं कि आज की तैयारियां क्या है।
हमारा पिछले लगभग सत्तर वर्ष से लगभग सत्तर वर्ष से ये परंपरा चली आ रही है। जब मैं पंद्रह वर्ष का था, आज मैं बयासी एटी टू क्रॉस कर लिया हूँ, तब से ये परंपरा चली आ रही है। उससे पहले से चली आ रही है और हम लोग पहले खुद रामलीला में भाग लेते थे, रामलीला में पाठ करते थे। मेकोसा बाग में जो राधा कृष्ण मंदिर है वहाँ पर खुद बनाते थे रावण पहले। उसके पश्चात कस्तूरचंद पार्क में लगभग छः दशक से छः सात दशक से वहीं करते आ रहे हैं। और ये पब्लिक की सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए और शासन द्वारा निर्धारित उनके प्रमाणों के हिसाब से हम कस्तूरचंद पार्क में नहीं कर रहे हैं, क्योंकि पब्लिक की सेफ्टी प्रमुख वो है हमारे लिए। पब्लिक की सेफ्टी सबसे पहले है, लाख डेढ़ लाख पब्लिक जमा हो जाती है, उसको ध्यान में करते हुए, इंगित करते हुए हमने एक प्रतीकात्मक रूप से अपने सनातन धर्म युवक सभा का जो कड़बी चौक का प्रांगण है, इसमें सिर्फ पाँच फुट का एक वो कर रहे हैं और बहुत कम संख्या में हमारे सदस्य रहेंगे जो एक प्रतीकात्मक रूप से अग्नि को प्रज्वलित करेंगे और यही हमारी वो है। और ईश्वर से प्रार्थना है कि भारत के सभी लोग, देश के सभी लोग सुरक्षित रहें और ये महामारी से मुक्ति मिले। देश में जो आघात हुआ है, पूरे विश्व में जो इसका वो हुआ है, और भारत की रक्षा हो, हमारे नगर की रक्षा हो, हमारे महाराष्ट्र की रक्षा हो, ये मेरी भगवान से, प्रभु श्री राम से प्रार्थना है। यही मेरी है। धन्यवाद।
तो ये थे हमारे साथ सनातन धर्म युवा सभा के संरक्षक, जिन्होंने हमसे आज की तैयारियों के बारे में कुछ बातें साझा की। तो बस आज के लिए बस इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी। कैमरा पर्सन राजेश जंगिटवार के साथ जोया खान, Nagpur.